Hello friend, digital world computer centre classes में आपका स्वागत है। हम लोग एच की सीरीज़ सीख रहे थे। एच के पिछले ट्यूटोरियल्स में मैंने आपको बी tag, I tag और यू tag के बारे में बताया था। बी tag से हम लोग टेक्स्ट को बोल्ड करते हैं, I tag से इटालिक करते हैं, यू tag से अंडरलाइन करते हैं। इस ट्यूटोरियल्स में हम एस tag, Big tag और Small tag के बारे में पढ़ेंगे। तो इस ट्यूटोरियल्स में सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं एस tag के बारे में। एस tag, एस tag तो हम कोडिंग जो है आपको पता है कि एडिटर पे टाइप करते हैं। जो एडिटर मैं यूज कर रहा हूँ वो नोटपैड प्लस प्लस है। तो नोटपैड प्लस प्लस को मैंने ओपन किया और यहाँ पर एस tag को यूज कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ रुपीज फाइव हंड्रेड। अब मैं चाहता हूँ कि इसको कैंसिल करके मैं रेस 450 ये लिखूँ, 450। तो आप अक्सर देखते होंगे फ्लिपकार्ट पे या अमेज़ोन पे कि कोई प्राइस दिया हुआ रहता है, उसको बीच से काटा हुआ रहता है और उसके बाद नया प्राइस दिया हुआ रहता है। तो इस तरह से हमको लिखना हो कि कोई टेक्स्ट को मिडिल से क्या कर दे, काट दे, एक लाइन खींच दे, तो उसके लिए हम एस tag का यूज करते हैं। कैसे यूज करेंगे? एस tag लिखेंगे और इसके बीच में हम एस tag को यहाँ पर बंद कर दिए। इसके बीच में जो भी लिखा हुआ रहेगा उसको मिडिल से क्या करेगा, काट देगा। तो देखते हैं यहाँ पर, और आपको पता है कि जो हम कोड को बनाते हैं उसको ब्राउज़र पर रन करके देखते हैं। और ब्राउज़र कौन सा यूज कर रहे हैं, क्रोम। आप किसी भी ब्राउज़र पे, तो यहाँ पर रन में जाना है और क्रोम पे क्लिक करना है। तो ये क्रोम हो गया। तो देखो ये क्या कर दिया, बीच से काट दिया। अगर आप चाहो तो ये 450 से नीचे शो करे, तो पहले ही ट्यूटोरियल्स में मैंने बताया है कि एक tag होता है बी आर tag. अगर बी आर जहाँ पर लिखेंगे उसके आने वाले लाइन को क्या करता है, वो नीचे कर देता है। तो यहाँ पर आते हैं, इसको हम रिफ्रेश करते हैं, तो आप देखो ये नीचे आ गया। तो एस tag हम पढ़ रहे थे, एस tag का यूज किया जाता है किसी टेक्स्ट को बीच से काटने के लिए। एस tag का पूरा नाम होता है स्ट्राइक थ्रू। अगला जो tag है हम जो पढ़ने जा रहे हैं Big tag. Big tag का यूज करके किसी टेक्स्ट को बिग करके दिखाने के लिए यूज किया जाता है। जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ Charles Babbage is the father of computer, और इसको Big tag के अंदर मैंने लिखा। तो क्या होगा कि ये जो लिखा हुआ टेक्स्ट रहेगा उससे ये क्या होगा, बिग दिखाई देगा, बड़ा दिखाई देगा। इसको सेव करता हूँ और यहाँ पर आके मैं इसको क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। वो वाला पेज को फिर से मैं रिफ्रेश करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखो कि चार्ल्स बेबेज जो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, बड़ा लिखा हुआ है। तो Big tag के अंदर जो आप लिखोगे उसको क्या करेगा, बड़ा करके दिखाएगा। अगला जो टैग है Small tag. Small tag का यूज़ करते हैं हम लोग टेक्स्ट को स्मॉल करने के लिए। अगर हम यहाँ पर बिग के जगह स्मॉल लिख दें, स्मॉल, और यहाँ पर स्मॉल को बंद कर दें, तो जो नॉर्मल टेक्स्ट लिखाता है ये भी लिखा हुआ रहेगा, ये भी लिखा हुआ रहेगा। ये जो नॉर्मल आता है वो साइज दिखेगा और ये क्या करेगा, उससे छोटा दिखाई देगा। यहाँ पर देखो बिग तो ये बड़ा दिख रहा था, ये छोटा। अब इसको मैंने क्या किया, स्मॉल में डाल दिया, तो ये स्मॉल दिखेगा और ये जो नॉर्मल साइज है वैसा दिखेगा। तो यहाँ पर देखो ये ज़्यादा छोटा, ये उससे कुछ बड़ा है। तो Big tag का यूज हम टेक्स्ट को बिग दिखाने के लिए और Small tag का यूज हम टेक्स्ट को छोटा दिखाने के लिए और एस टैग का यूज करते हैं स्ट्राइक तो मिडिल से काटने के लिए। तो इस ट्यूटोरियल्स में मैंने ये तीन टैग के बारे में आपको बताया। नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स में हम आगे का देखेंगे।